नमस्कार, study zone में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको साइकोलॉजी से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताऊंगी जो आपको HTET, CTET, REET या टीचर से रिलेटेड किसी भी टेस्ट में बहुत हेल्प करेंगे। साइकोलॉजी एक इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है, सबसे ज़्यादा पोर्शन टेस्ट में इसी का आता है, इसलिए टेस्ट को क्लियर करने के लिए साइकोलॉजी पर कंसंट्रेट करना बहुत ज़रूरी है। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताएं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। साथ ही हमारी और भी वीडियोस आने वाली हैं, हमारी नई वीडियोस की अपडेट पाने के लिए study zone को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन पियाजे के अनुसार बौद्धिक विकास के निर्धारक तत्व नहीं है? जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया है और इसमें उन्होंने चार अवस्थाएं बताई हैं। उनके अनुसार बौद्धिक विकास के निर्धारक तत्व नहीं है सामाजिक संचरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों की सोच अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभव एवं प्रत्ययों से होती है, यह अवस्था कौन सी है? मूर्त अनुभव एवं प्रत्यय वे होते हैं जिनको हम छू कर देख सकते हैं या जो हमारे सामने दिखाई देते हैं, जबकि अमूर्त वो होते हैं जिनकी हमें कल्पना करनी पड़ती है। तो बच्चा मूर्त अवस्था में कब होता है? सात से बारह वर्ष तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शर्म तथा गर्व जैसी भावना का विकास किस अवस्था में होता है? शर्म तथा गर्व जैसी भावना का विकास बाल्यावस्था में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार विकास एक सतत और धीमी प्रक्रिया है? इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन सी, स्किनर के अनुसार विकास एक सतत और धीमी प्रक्रिया है, यानी कि विकास एक ऐसी प्रक्रिया है जो लगातार चलती रहती है, जन्म से मृत्यु पर्यंत तक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी अक्षरों को बालक किस आयु में पहचानने लगते हैं? इसमें आपका आंसर होगा हिंदी अक्षरों को बालक पांच वर्ष की आयु में पहचानने लग जाते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, निचली कक्षा में शिक्षण की खेल पद्धति मूल रूप से किस पर आधारित है? इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन सी, निचली कक्षाओं में यानी कि प्राथमिक कक्षाओं में शिक्षण की पद्धति विकास एवं वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर आधारित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक विद्यालयों में बालकों के लिए निम्न में से किसे बेहतर मानते हैं? वीडियो अनुरूपण, प्रदर्शन, स्वयं के द्वारा सीखा गया अनुभव या फिर ये सभी। इसमें आंसर होगा ऑप्शन सी, स्वयं के द्वारा किया गया अनुभव, क्योंकि बच्चा करके सीखना विधि के द्वारा सबसे ज्यादा ज्ञान अर्जित करता है। क्यों? क्योंकि उसमें बच्चे की ज्यादा से ज्यादा ज्ञानेंद्रियां शामिल होती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा में विद्यार्थियों की रुचि बनाए रखने के लिए एक शिक्षक के लिए क्या उचित है? इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन डी, प्रश्न पूछना। कक्षा को सजीव बनाए रखने के लिए यानी कि विद्यार्थियों की रुचि बनाए रखने के लिए विद्यार्थी ज़्यादा से ज़्यादा ज्ञान अर्जित करें, इसलिए आवश्यक है कि शिक्षक कक्षा में ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को पुट करे, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न पूछे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वकेंद्रित अवस्था कौन सी होती है? स्वकेंद्रित का अर्थ है यानी कि जब बच्चा स्वयं के प्रति ज़्यादा लगाव रखता है, खुद से प्यार करता है और ये सोचता है कि बाकी सब भी उसी से प्यार करें, अपनी चीज़ों से लगाव रखता है, वो होती है स्वकेंद्रित अवस्था। ये होती है तीन से छह वर्ष तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्धि एवं सृजनात्मकता में किस प्रकार का सहसंबंध पाया जाता है? बुद्धि यानी कि इंटेलिजेंस और सृजनात्मकता यानी कि क्रिएटिविटी आपस में पॉजिटिवली जुड़ी हुई होती है, यानी कि धनात्मक रूप से वो जुड़ी हुई होती हैं। अगर बुद्धि ज़्यादा है तो सृजनात्मकता उसमें पाई जाती है और अगर कोई बच्चा सृजनात्मक है तो बुद्धि ज़्यादा होने के उसमें फुल चांसेस होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानसिक परिपक्वता की ऊंचाइयों को छूने के लिए प्रयत्नरत रहना संबंधित है। इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन ए, किशोर अवस्था। मानसिक और शारीरिक परिपक्वता की ऊंचाइयों को छूने की अवस्था होती है किशोर अवस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शैशवावस्था में बच्चों के क्रियाकलाप किस प्रकार के होते हैं? इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन ए, मूल प्रवृत्त्यात्मक। यानी कि बच्चों के जो क्रियाकलाप हैं, जो भी उनके कार्य हैं, वो सिर्फ मूल प्रवृत्ति के अकॉर्डिंग ही होते हैं। मूल प्रवृत्त्यात्मक के अंतर्गत आता है सोना यानी कि आराम करना, रोना, भूख लगना, अपना प्यार प्रकट करना अपनी माँ या पिता के प्रति, तो वो सब शैशवावस्था के क्रियाकलाप होते हैं जो कि मूल प्रवृत्त्यात्मक के ऊपर डिपेंड होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही विकल्प चुनिए। पहला है थॉर्नडाइक। थॉर्नडाइक ने संबंधवाद का प्रतिपादन किया था। दूसरा है पावलोव। पावलोव ने अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत यानी कि शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत दिया था। मनोवैज्ञानिक हल ने प्रबलन सिद्धांत दिया था। फोर्थ है कोहलर। कोहलर ने सूझबूझ का सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। इसलिए इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस समूह के बच्चों को समायोजन की समस्या होती है? इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन डी, कुशाग्र बुद्धि के बच्चों को समायोजन की समस्या होती है, क्योंकि वो बहुत ही शार्प माइंडेड बच्चे होते हैं। अगर उनको सामान्य बच्चों की तरह ही पढ़ाया जाए, उनकी तरह ही ट्रीट किया जाए, तो वो अपने आप को एडजस्ट नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए उनके लिए ज़रूरी है कि जो कक्षा में पढ़ाया जाता है उसके अलावा भी उनको कार्य दिए जाएं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, भाटिया बैटरी का प्रयोग निम्न में से किसके परीक्षण हेतु किया जाता है? इसमें आपका आंसर होगा भाटिया बैटरी का प्रयोग बुद्धि के परीक्षण हेतु किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइकोलॉजी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन सी, यूनानी भाषा से। साइकोलॉजी दो शब्दों के मेल से बना है, psycho plus logos. Psycho means आत्मा और लोगस मीन्स अध्ययन, यानी कि इसका शाब्दिक अर्थ हो गया आत्मा का अध्ययन, और ये यूनानी भाषा का एक शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किंडरगार्टन किस भाषा का शब्द है? इसमें आपका आंसर होगा option B German. Kindergarten German भाषा का एक शब्द है और किंडरगार्टन पद्धति का प्रतिपादन मनोवैज्ञानिक फ्रोबेल ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टर्मन का संबंध किस देश से है? इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन बी अमेरिका। मनोवैज्ञानिक टर्मन अमेरिका के थे और इन्होंने बुद्धिलब्धि यानी कि इंटेलिजेंट क्वोशेंट निकालने का सूत्र दिया, एम ए बटा सी ए मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, यानी कि mental age upon chronological age multiply by hundred. Next question है, मोटिवेशन एंड पर्सनैलिटी पुस्तक के लेखक कौन हैं? इसमें आपका आंसर होगा option C Maslow motivation and personality पुस्तक के लेखक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा से पलायन करने वाले छात्रों के प्रति आपका व्यवहार कैसा होगा? इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन डी निदानात्मक, यानी कि आप उसके कारणों का पता लगाकर उनका निदान करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिप्रेरणा के संदर्भ में भोजन क्या है? इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन डी अभिप्रेरणा के संदर्भ में भोजन प्रणोद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्धि लब्धि का विचार किसने दिया था? यानी कि इंटेलिजेंट क्वोशेंट का जो प्रत्यय था वो किसने प्रतिपादित किया था? इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन बी टर्मन ने, और टर्मन ने ही बुद्धि लब्धि का सूत्र दिया था एम ए बटा सी ए गुना सौ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम बुद्धि का वैज्ञानिक मापन किसने किया था? इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन ए सर्वप्रथम बुद्धि का वैज्ञानिक मापन बिने ने किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्यालय का वातावरण किस पर निर्भर करता है? इसमें आपका आंसर होगा विद्यालय का वातावरण शिक्षकों पर निर्भर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव चिंतन में तर्क का आरंभ किस अवस्था से प्रारंभ हो जाता है? इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन बी, बाल्यावस्था। मानव चिंतन में बाल्यावस्था से ही बालक तर्क का आरंभ कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से सही का चयन कीजिए। यहाँ पर जीन पियाजे के द्वारा दी गई संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत की चार अवस्थाएं हैं। पहली है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, यह अवस्था दो से सात वर्ष की होती है, तो ये गलत है, यहाँ पे जीरो से दो वर्ष की दी हुई है। दूसरा है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, ये होती है सात से ग्यारह वर्ष तक, तो ये भी गलत है क्योंकि ये दो से सात वर्ष तक दी गई है यहाँ पर। तीसरा दिया हुआ है संवेदी प्रेरक अवस्था, ये दी हुई है सात से ग्यारह वर्ष, जबकि ये होती है जीरो से दो वर्ष की। फोर्थ है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, जो होती है ग्यारह से पंद्रह वर्ष तक, तो ये आपका सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विधि के द्वारा विद्यार्थियों की शिक्षण में अधिक से अधिक भागीदारी संभव है? इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन बी, वार्तालाप विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अचेतन मन की तुलना किससे की गई है? मनोवैज्ञानिक सिगमंड फ्रॉयड ने मनोविश्लेषणवाद का सिद्धांत दिया है। इसके अंतर्गत उन्होंने मन की तीन स्टेजेस बताई हैं, चेतन, अर्धचेतन और अचेतन। अचेतन मन की तुलना उन्होंने हिमखंड से की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषा विकास का सिद्धांत किसने दिया है? इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन सी, भाषा विकास का सिद्धांत नोम चॉम्स्की ने दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोटिवेशन शब्द की उत्पत्ति किस लैटिन शब्द से हुई है? मोटिवेशन शब्द की उत्पत्ति मोटम शब्द से हुई है। मोटिवेशन का हिंदी में अर्थ होता है प्रेरणा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रचनात्मक आकलन के लिए उचित उपकरण नहीं है। आकलन यानी कि असेसमेंट, इवैल्यूएशन टू टाइप्स का होता है। रचनात्मक आकलन यानी कि फॉर्मेटिव असेसमेंट, सेकंड है समेटिव असेसमेंट। रचनात्मक आकलन यानी कि फॉर्मेटिव असेसमेंट के अंतर्गत मौखिक प्रश्न, प्रश्नोत्तरी, दत्त कार्य या फिर मासिक परीक्षाएं आती हैं, जबकि समेटिव असेसमेंट के अंतर्गत सत्र परीक्षाएं आती हैं जो सेशन के लास्ट में होती है, जो साल में एक बार होती है। तो रचनात्मक आकलन के लिए जो उचित नहीं है वो है सत्र परीक्षा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखना विकास की प्रक्रिया है, यह किसका कथन है? इसमें आपका आंसर होगा सीखना विकास की प्रक्रिया है, यह कथन है वुडवर्थ का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थॉर्नडाइक ने अपना प्रसिद्ध प्रयोग किस पर किया था? थॉर्नडाइक का प्रयोग भूल एवं प्रयास के सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। उन्होंने अपने प्रयोग बिल्ली पर किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोहलर ने अपना प्रसिद्ध प्रयोग किस पर किया था? कोहलर ने अंतर्दृष्टि या सूझबूझ का सिद्धांत दिया था। इस सिद्धांत के प्रतिपादन में उनके साथ वर्दिमर और कोफका भी शामिल थे। उन्होंने अपने प्रयोग चिंपैंजी, जिसका नाम सुल्तान था, के ऊपर किए थे। इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन डी, वन मानुष पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने का प्रयत्न एवं त्रुटि सिद्धांत किसने विकसित किया था? इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन डी, थॉर्नडाइक। थॉर्नडाइक ने प्रयत्न एवं त्रुटि सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल की अवधारणा शिक्षा जगत को किसने दी? इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन बी, फ्रोबेल। फ्रोबेल की यह अवधारणा थी कि पूर्व प्राथमिक या प्राथमिक शिक्षा बच्चों को खेल के माध्यम से दी जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एडोलसेंस पुस्तक के लेखक कौन हैं? इसमें आपका आंसर होगा एडोलसेंस पुस्तक के लेखक हैं स्टेनले हॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ड्यूको शब्द का क्या अर्थ है? इसमें आपका आंसर होगा ड्यूको शब्द का अर्थ है बाहर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनोविज्ञान किस प्रकार का विज्ञान है? इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन सी, मनोविज्ञान विधायक विज्ञान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिसलेक्सिया किससे संबंधित है? इसमें आपका आंसर होगा डिसलेक्सिया संबंधित है पठन विकार से। इसी तरह मौखिक रूप से सीखने की अक्षमता संबंधित होती है डिस्फेजिया से। लिखने की अक्षमता है तो वो कहलाती है डिस्ग्राफिया और गणित संबंधी समस्याएं कहलाती हैं डिस्कैलकुलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुचि होती है। इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन सी, दोनों, यानी कि रुचि जन्मजात भी होती है। कुछ रुचियां हमारे अंदर जन्म से होती हैं और कुछ रुचियां हमारे जन्म के बाद हम अर्जित करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सृजनात्मकता उत्तरों के लिए आवश्यक है। इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन बी, मुक्त उत्तर वाले प्रश्न। मुक्त उत्तर वाले प्रश्न वो होते हैं जिनके उत्तर हम बहुत से प्रकार से दे सकते हैं। हमारे तर्क अलग-अलग हो सकते हैं लेकिन उत्तर समान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे मस्तिष्क का चेतन भाग कितना होता है? हमारे मस्तिष्क का चेतन भाग होता है एक बटा दस, यानी कि मस्तिष्क का दसवां भाग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्तित्व का स्याही धब्बा परीक्षण किसकी देन है? इसमें आपका आंसर होगा option B, Hermann Rorschach. Next question है, गिलफोर्ड ने अभिसारी चिंतन पद का प्रयोग किसके समान अर्थ में किया है? इसमें आपका आंसर होगा गिलफोर्ड ने अभिसारी चिंतन पद का प्रयोग सृजनात्मकता के अर्थ में किया है। जब भी अभिसारी चिंतन शब्द का प्रयोग हो तो वो हमेशा सृजनात्मकता के लिए ही प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिप्रेरणा पर किस कारक का प्रभाव नहीं पड़ता? अभिप्रेरणा पर वातावरण का प्रभाव नहीं पड़ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से सामूहिक बुद्धि भाषात्मक परीक्षण कौन सा है? बुद्धि भाषात्मक परीक्षण दो तरह के होते हैं, पहला हो गया सामूहिक और दूसरा होता है व्यक्तिगत। सामूहिक के अंतर्गत आता है आर्मी अल्फा परीक्षण और व्यक्तिगत के अंतर्गत आते हैं बाकी बचे तीनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लार्क हल के सीखने के सिद्धांत में पुनर्बलन का लक्ष्य क्या है? इसमें आपका आंसर होगा ऑप्शन सी, प्रणोद का ह्रास। क्लार्क हल के द्वारा एक पुस्तक भी लिखी गई जिसका नाम है principle of behaviour. Next question है, शिशु में जन्म के समय हड्डियों की संख्या कितनी होती है? शिशु में जन्म के समय हड्डियों की संख्या होती है 270 और एक अडल्ट मनुष्य में यानी कि मानव में हड्डियों की संख्या रह जाती है 206। Thank you for watching our video. Please subscribe our channel Study Zone for new updates and preparation of upcoming exams. अब आप हमें नीचे दिए हुए लिंक पर जाकर Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much.